नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. आज और कल दो दिन चंडीगढ़ में रहेंगे। आज और कल इन दो दिनों में आप चंडीगढ़ मिलने के लिए कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। चंडीगढ़ आसपास के क्षेत्र के लोग बेहद सहज भाव से मिलने का समय ले लें और आ जाएं, मिलकर कुंडली दिखा लीजिए। सबसे बड़ी बात क्या रहेगी कि दिवाली बस अब चंद दिनों में सामीप्य को प्राप्त करेगी। दिवाली एक ऐसे पर्व में जब आप कुछ विशेष उपाय करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो निस्संदेह भाग्य में कुछ सकारात्मक बदलाव आ ही जाता है। इसके पीछे का कारण परिवार में बहुत सारे सदस्य हैं, किसकी किस्मत कब कहां से जागृत हो जाए ये जन्मांक देखते ही पता चल जाता है। तो आइए चंडीगढ़ में मुलाकात करते हैं आज और कल दो दिन। इसके बाद गाजियाबाद और फिर 26-27 तारीख को जयपुर में रहेंगे। तो जयपुर में भी मिलने का समय लिया जा सकता है। आइए शुरुआत करें अब आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। कार्तिक माह कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि है आज। चंद्रमा मिथुन राशि में पूरे दिन आज आर्द्रा नक्षत्र रहेगा, राहु का नक्षत्र, योग रहेगा परिघ, तदनुसार दिनांक 22 अक्टूबर दिन मंगलवार। मंगलवार के दिन राहु काल का समय भी नोट करना अनिवार्य है, दोपहर तीन से चार बजकर तीस मिनट तक, और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर बारह से एक बजकर तीस मिनट तक। राहु काल सर्वविदित है, अशुभ समय होता है, जिस समय नए और शुभ काम नहीं किए जाते। गुलिक काल एक ऐसा समय होता है जब आप किसी भी नए और शुभ काम को आरंभ कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं मेष से लेकर मीन तक मिथुन और आर्द्रा के साथ मिलकर हमारे आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। चंद्रमा का गोचर आज के राशिफल का निर्धारण किस प्रकार करेगा, आइए जानते हैं। मेष राशि, तृतीय भाव के चंद्रमा के साथ कई प्रकार से आज उतार चढ़ाव महसूस करने वाले हैं।
शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, प्रभाव पड़ेगा, शिक्षा में उतार चढ़ाव रहेगा। व्यापार हर तरह से आपके लिए अनुकूल है, बिजनेस में सकारात्मक स्थिति बनी हुई है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए आरंभ की तरफ इशारा करता है, शुभ आरंभ की तरफ इशारा करता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए दिव्य सकारात्मक प्रभाव देगा। गवर्नमेंट सेक्टर को स्पर्श करने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए एक नई शुरुआत, एक नया सकारात्मक प्रभाव देगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन मेष राशि वालों के लिए माइग्रेन और लीवर की समस्या बढ़ सकती है। क्या उपाय करना अगर आपकी राशि मेष है? भगवान श्री गणेश का ध्यान करके ओम गंग गणपतये नमः का तीन बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। वृषभ राशि, द्वितीय भाव में चंद्रमा रहेगा आज, संतुलन बना लेंगे आप, आज संतुलन बन जाएगा। पढ़ाई कुछ बेहतर स्थिति की तरफ है, शिक्षा में आपके लिए अवश्य शुभ परिणाम मिल रहा है। व्यापार कई तरह से मानसिक द्वंद्व दे रहा है, व्यापार को लेकर के थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए प्लस माइनस कुछ स्थितियां नकारात्मक दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर, वृषभ राशि, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन हर तरह से आपके लिए अनुकूल है, पत्नी का साथ मिल रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में खांसी की शिकायत, पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को आज जल का दान करें। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत बावन। मिथुन राशि, कई तरह से उतार चढ़ाव बढ़ेगा आज। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में उतार चढ़ाव है, कुछ न कुछ दिक्कतें बढ़ेंगी। व्यापार आपके लिए हर प्रकार से अनुकूलता दिखाएगा, बिजनेस में शुभ परिणामों की तरफ इशारा मिलता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए शुरुआत की तरफ देगा। प्राइवेट सेक्टर में नया शुरुआत, नया आरंभ सकारात्मक परिणाम दिखाता है।
सरकारी क्षेत्र अंतर्द्वंद दे रहा है गवर्नमेंट सेक्टर में, इधर उधर की चीज़ें चिंतित करेंगी। दाम्पत्य जीवन हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल स्थितियां लाएगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। आज एक दूसरे को सपोर्ट करने का अवसर मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन, हेल्थ की मामले में आज का दिन खांसी जुकाम के साथ साथ पेट की समस्या बढ़ा देगा। क्या उपाय करना है आज? आज का दिन प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को आज दवा आदि का दान कर दें। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत छप्पन। चर्चा कर्क राशि की। बारहवें में चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई कई तरह से आज डामाडोल स्थिति में है। शिक्षा कई तरह से आपको परेशान कर रहा है। शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। व्यापार आप पर आज ईश्वरीय कृपा के साथ चलेगा। बिजनेस बहुत बेहतर करेंगे आप, शुभ स्थितियों के साथ चलेंगे। प्राइवेट सेक्टर मानसिक रूप से परेशान करेगा, प्राइवेट सेक्टर को संभालें। सरकारी क्षेत्र कुछ आपके हिसाब से कार्य का प्रेशर फील करते हुए काम में मन कम लगेगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ सकारात्मक अवसर लेकर के चलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या, आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है आज? आज कर्क राशि वालों को अपने ऊपर जल का छिड़काव कर लें। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत छप्पन। सिंह राशि, यहां चंद्रमा की स्थिति आज एकादश भाव में विराजमान हो रही है। पढ़ाई में कई प्रकार से अंतर्द्वंद रहेगा। शिक्षा की स्थिति में अंतर्द्वंद रहेगा। व्यापार को लेकर के आप थोड़ा सजगता दिखाएं, बिजनेस में सजग रहें। प्राइवेट सेक्टर एक नए आरंभ की तरफ इशारा करता है, सकारात्मक आरंभ की तरफ इशारा करता है। सरकारी क्षेत्र कुछ सकारात्मक होकर के बेहतर परिणाम दिखा रहा है। सरकारी क्षेत्र में सकारात्मक स्थिति लाने की जरूरत है।
दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ उतार चढ़ाव बढ़ा देगा, एक दूसरे के प्रति नकारात्मक स्थिति देता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है आज सिंह राशि वालों को? आज प्रयोग के तौर पर अगर आपकी राशि सिंह है, भगवान श्री हरि का ध्यान करें। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ग्यारह बार इसका जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। बात करेंगे अब अगली राशि कन्या की। दसम के चंद्रमा के साथ सूर्योदय आपको आज बेहद स्ट्रांग फील दे रहा है। मजबूती के साथ आज जमे रहेंगे आप। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में अवश्य लाभ हो रहा है। व्यापार आपके लिए कई तरह से उतार चढ़ाव देगा आज। बिजनेस में मानसिक परेशानी रहेगी, बहुत अच्छी स्थिति नहीं रहेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय आपके लिए कई प्रकार का प्रतिकूल स्थिति देता है। प्राइवेट सेक्टर में बात करें तो एक अच्छी शुरुआत, एक अच्छा आरंभ है आज। नया आरंभ भी आज कराया जा सकता है। अगर आपने कुछ विचार किया है तो उसमें आप नए आरंभ की तरफ भी इशारा मिलता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को आप कुछ बेहतर जोन में लेकर जाते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए एक नया जोन आपका तैयार होता है, आप बहुत मजबूत महसूस करेंगे। दाम्पत्य जीवन थोड़ा इधर उधर की चीज़ों में आपको चिंतित करता है। स्वास्थ्य के मामले में बात करें तो आज किडनी की समस्या, आंखों की दिक्कत और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। चर्चा करेंगे अगली राशि तुला की। तुला राशि वालों के लिए चंद्रमा का प्रभाव भाग्य स्थान पर है और the best part of Tula is दशमेश होकर के भाग्य स्थान पर है। केंद्र त्रिकोण का दिव्य संबंध बनता है। शिक्षा के मामले में आज आप जैसा विचार करेंगे वैसा आपको रिजल्ट मिलेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी है। व्यापार थोड़ा रिस्क दिखाता है, सोच समझकर फैसला लीजिए। बिजनेस में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। अचानक कुछ नुकसान उठा सकते हैं।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर स्थिति में लेकर जाता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ी स्थिति आपकी तैयार होती है। सरकारी क्षेत्र को लेकर के देखा जाए तो आपके लिए कुछ नया आरंभ है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ नया आरंभ है। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के साथ तालमेल एक दिव्यता के साथ है, एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव है, दिव्य स्थिति है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत, पेट की समस्या और लीवर की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर केसर का तिलक लगाइएगा। तुला राशि, शुभ रंग आपके लिए आज सेफ्रॉन, केसरिया, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृश्चिक राशि, दिन थोड़ा आपके लिए कष्टप्राय रहेगा, मन विचलित रहेगा, मन, मन नहीं लगेगा पढ़ाई में। व्यापार अच्छा कर लेंगे आप, बिजनेस में आपको परेशान नहीं होना है, मजबूत महसूस करेंगे। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज कई तरह से आपको उलझन दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर परेशान करेगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ नए सलाह दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ नए सलाह प्राप्त हो रहे हैं। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल बेहतर करने में आप कामयाब होंगे, दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, वृश्चिक राशि, आठवें का चंद्रमा, सांसों की दिक्कत और नेत्र दोष हो सकता है। क्या उपाय करना है आज? आज वृश्चिक राशि वालों को किसी छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य सामग्री देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। धनु राशि, चंद्रमा की स्थिति अब आज आ गई सप्तम भाव में। मन थोड़ा विचलित हो रहा है, लेकिन आप कंट्रोल कर लेंगे। पढ़ाई सब प्रकार से आपके लिए शुभ है। शिक्षा में संतुलन बना हुआ है। व्यापार इधर-उधर की चीज़ों में आपको चिंतित करता है। बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर नेक्स्ट लेवल पर जाता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर कुछ इधर-उधर की बातों में परेशान करेगा। कुछ दोस्त आपको धोखा दे सकते हैं। दोस्तों पर विश्वास कम करिएगा। दाम्पत्य जीवन, सातवें का चंद्रमा है, कुछ पुराने विषय आज सामने आएंगे। एक दूसरे पर भरोसा करना होगा, एक दूसरे के साथ वक्त देना होगा, चीज़ें अनुकूल होंगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द की शिकायत, आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज अपने कंठ पे चंदन का तिलक लगाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, छठे के चंद्रमा के साथ और आर्द्रा नक्षत्र राहु का, जो कि आज आपके तृतीय में अभी चल रहे हैं। दिन थोड़ा आपके लिए स्ट्रगलिंग है, संघर्षपूर्ण है, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। पढ़ाई आप कमोबेश बेहतर कर रहे हैं, शिक्षा में ठीक-ठाक स्थिति है, संभल रही है। व्यापार हर तरह से आपके लिए फेवर में है, बिजनेस हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल है, सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया आरंभ दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में एक नई शुरुआत और जंप है। सरकारी क्षेत्र कुछ नए आरंभ की तरफ इशारा करता है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभ स्थितियों की तरफ इशारा है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ अवसर प्राप्त होगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सकारात्मक रहेगा, लेकिन बाहरी लोग हस्तक्षेप करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत, स्किन प्रॉब्लम और बुखार हो सकता है छठे की चंद्रमा में। क्या उपाय करना है आज? आज माँ दुर्गा को घी का एक दीपक प्रज्वलित करके दिखा दीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत 50। कुंभ राशि, यहाँ चंद्रमा की स्थिति पंचम भाव में विराजमान हुई, शिक्षा के लिए एक नया आरंभ दे रहा है। पढ़ाई में आज कुछ बहुत सकारात्मक आप करेंगे। आपके लिए शिक्षा का क्षेत्र आज दिव्य है। व्यापार कई प्रकार से आपको परेशान कर रहा है। बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, परेशानियों में जूझते रहेंगे, आज लड़ेंगे। प्राइवेट सेक्टर कुछ नया आरंभ के साथ शुरुआत देगा। प्राइवेट सेक्टर में सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होगी। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करने वाले कुंभ राशि 22 अक्टूबर, मानसिक द्वंद्व रहेगा आज, मन थोड़ा बेचैन रहेगा, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, परेशान महसूस करेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ नया आरंभ है, गवर्नमेंट सेक्टर शुभा शुभारंभ है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी है, एक दूसरे के साथ थोड़ा सा सामंजस्य बैठा के चले। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत हो सकती है आज, और माइग्रेन, सर में दर्द, भारीपन, ये भी आज बना रहेगा। कुंभ राशि क्या उपाय करना है? भगवान श्री हरि का ध्यान करते हुए ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः 21 बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। अंतिम राशि मीन, जहां चंद्रमा चतुर्थ में आए। दिन अच्छा है, आपके हिसाब से है, चिंताओं से बाहर निकलेंगे, सब बहुत अनुकूल रहेगा। पढ़ाई भी अच्छी कर रहे हैं, सर्टिफिकेट्स आज प्राप्त करेंगे। व्यापार थोड़ा सा परेशान कर रहा है, बिजनेस पर कंसंट्रेट करिएगा। इधर उधर की चीज़ें आपको विचलित करेंगी, आप उस पर ध्यान दें। प्राइवेट सेक्टर कुछ नए आरंभ की तरफ इशारा करता है, सकारात्मक आरंभ की तरफ इशारा करता है। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से शुभ है, गवर्नमेंट सेक्टर में अनुकूल स्थितियां रहेंगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ बड़ा कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम गं गणपतये नमः तीन बार इस मंत्र का जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। राशियों की स्थिति के विषय में विस्तार से चर्चा के बाद आइए फटाफट जानते हैं आज की सक्सेस की। लेकिन आपको बताएं कि आज और कल दो दिन हम रहेंगे चंडीगढ़ में। आइए मुलाकात करते हैं। अगर आप आसपास के क्षेत्र से हैं तो आपके लिए अवसर अच्छा है, मिलकर कुंडली का विश्लेषण करवा लें और आने वाले कल को संवार सकते हैं। अब शुरुआत आज के सक्सेस की की। आर्द्रा नक्षत्र है आज, राहु का नक्षत्र। मध्यमा उंगली में एक दूर्वा बांध लीजिए, दूब घास, पार्क वाली घास, थोड़ी देर के लिए अंगूठे से उस बंधी घास को ऐसे स्पर्श करके तीन बार ओम रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः जाप करिए। घास को खोलकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। अब चर्चा 22 अक्टूबर के भाग्याक्षर का। मेष खा, वृषभ सा, मिथुन पा, कर्क ला, सिंह छ, कन्या, ज, तुला, त, वृश्चिक, व, धनु, छोटा आ, मकर, या, कुंभ, स, मीन, ज। नोट कर लें सादे चौकोर कागज पर और अपने पास लिख कर रख लें। चलते चलते अब आज का आयुष्मान भव है, जिसका आज जन्मदिन है। जन्मदिन की शुभकामनाएं विशेष आप सबके लिए अवसर है जो हम आप सबके लिए लेकर के आए हैं। जिसका आज जन्मदिन है 22 अक्टूबर को दो पीपल के पौधे अपने हाथ से लगाएं, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें, किसी ज़रूरतमंद को भोजन करा दें। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी ज़रूरतमंद को खाना खिला के रुद्राभिषेक करवा लें पति पत्नी, और दो बरगद के पौधे अपने हाथों से कहीं लगा दें। बस। तो 22 अक्टूबर के आज के अंक में इतना ही। अनुमति दीजिएगा, लेकिन मुलाकात अभी कर सकते हैं, आज तुरंत समय लीजिए और आइए चंडीगढ़ में मिलते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।